सीधी वर जिलापंचायत सीईओ के बड़ी कारवाई सहुए आई है जैके बाद दूटे सचेव का निलंबित कई दिन गात रोजगार सहाय के सेवा समाप्ति के आदेश जारी कीन गाव है अपनक बताई देए के मुख्य कारे पाला नधिकारी जिलापंचायत सीधी राहूल नामदेव धोटे के तरफ से बिभागी योजना कले के समीच्छा बैठक के आयोजन कीन गरहा इमेठक के दौरान काम अला परवाही परते पर ब्रस्ताचार के मामला संहे आये के बाद सची वह ग्राम रोजगार सहाय के खिलाप बड़ी कारवाई कीन गही बैठ अपनक बताय देई के एही मेर से रामपूर नैकिन मा इसन कईया ग्राम पंचाई थाई जिन से जुड़े भरस्ताचार के मामले संहे आये हैं बड़ा सवाल या है कि क्या इनहूं के उपर सीईओ के द्वारा कारवाई कीन जई विनेशेत्र के पहल बगेली नियूस चैनल महां पूजा अपना पंचे सबजने का प्रडाम करें शुरू करें थे बड़ी कारवाई से अपनक बताय देई ग्राम पंचायत के द्वारा अधिरोपित कीन जाय वाले कामन के समीच्छा बैठक कीन गय रही वहें बैठक के द्वारान कई ए ग्राम पंचायत के महिला सचीव और रोजगार सहायक बिना कोनो उचित कारण के अनुपस्थित पाएगे रहें एके साथ है सचीव और रोजगार सहायक के पती समीच्छा बैठक मा शामिल होई पहुचे रहें जनकर सूचना सीईओ जिला पंचायत राहुल नाम देव धोटे का कीन गय जैसे उनका जानकारी मिली ता बिना कोनो देरी कई के फटकार लगाएके सचीव और रोजगार सहा के पती का समीच्छा बैठक से बाहर करे रास्ता देखाए दिहें एके साथ है बैठक मा सामिल होई वाले अधिकारियों कर्मचारिन का सक्त निर्देश दै के फटकार लगावागा है के काम मा पौनो मेर के लापरवाही और उदान सीनता करे वाले कर्मचारिन का बक्षा न और पड़कुरी 587 के रोजगार सहायक रमाकांत मिस्वा के दारा विकास के डाम पर सरकार के खजाना मा डाका डालागा है बैठकर शिकाइद घलाए ग्रामिनन के द्वारा कीन गही बैठ बड़ा सावाल लिया है के काजिला 85 CEO के द्वारा एहु मामला का संग्यान मलाई के इनके उपर कठोर कारवाई कीन जई यह फिर मामला ऐसने रफा दाफा कई दीन जई दे इजाज़त रखी आपनों और अपने परिवार के ख्याल प्रणाम